जब आजए पढ़ने वाले हैं सेक्रेट नमबर्स सेक्रेट मतलब सेक्रेट कर दो दो बच्चे है वो एक गेम कहल रहे हैं वो एक गेसिंग गेम सटेक किसे हमित नमबर कुछ किसल बहसे विलिगा है उसके करते है अंसें। सबसे परें ऐसे संह्णा निन भी 100 है, मतलब 50 से ज़्यादा है, very good, 50 से ज़्यादा, मतलब greater than 50, तो इसका मतलब क्या हो सकती हो, 51 से लेके और 99 तक कोई भी संख्या हो सकती है, अब देखो, दूसरे कुलू पे आते हैं, it is more than 6 tenths and less than 7 tenths, मतलब वो बोल रहे हैं कि ये संख्या 6 tenths से ज़्यादा है, मतलब किसे ज़्यादा है, 60 से, very good, 60 से ज़्यादा है और 70 से कम, मतलब वो संख्या 60 और 70 के बीच में, clear है, अब एक क्लू हमारा पास और आ गया, the tenths digit is one more than the once digit, अब देखो, पहले तो हमको ये पता होना चाहिए कि once और 10s digit क्या होते हैं, इकाई दाई पढ़े हैं न हमने, ये होता है इकाई और ये होता है दाई, यहाँ पर एक संख्या है और यहाँ पर भी एक संख्या है, अब वो बोल रहे हैं, the tenths digit is one more than the once digit, अब देखो, 60 और 70 के बीच में जो भी संख्या हैं आएंगे, उसके दाई में क्या आएगा ही आएगा, बताओ, यहाँ पर 6, 6 तो आना है, clear है, अब वो बोल रहे हैं, कि जो once में जो संख्या है, यहाँ पर जो संख्या है, इससे ये एक ज़्यादा है, प्लास वन, तो क्या हैगी, 5, 65 हो गया, पचास से, तो पचास से भी, more than 4 tenths and less than 5 tenths, मतलब 40 और 50 के बीच में, the 10th digit is 2 more than the 1st digit, फिर आजाओ यहाँ पर, वो बोल ने, 10th digit is 2 more than the 4th, अब यहाँ पर 10th में कौन से डिजित आनी है, 4 तो आनी है, और इससे ये कितने ज़्यादा है, 2, तो क्या है ये, 2, 42, and together, इनका सम कितना आएगा, 6, clear है, समझाई, अब बोल रहे है, write a set of clues for a sacred number of your own, then give it to a friend and guess your sacred number, ठीके, अब बोल रहे हैं, अब आपने ऐसे पजल बनाने यहाँ और आपने दोस से पूछने है, जिससे कि वो इस number को क्या कर सके, find out, काट सके, ठीके, clear है,